इस तरीके से लिखा आ रहा है मैसेज में कुछ डियर कस्टमर, यहाँ पे नंबर आएगा और is not is now available to take call, ठीक है। तो इस तरीके से हमें कब लिखा आता है और इस तरीके का जो मैसेज है वो हम स्टार्ट कैसे कर सकते हैं, किन किन सिचुएशन में आप इस तरीके के मैसेज को आपको आ सकते हैं, वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो को आप यहाँ पे पूरा ज़रूर देखिए। तो बेसिकली क्या होता है कि मान लीजिए आप किस नंबर पर कॉल कर रहे हैं और वो कॉल नंबर जो है एक्टिव नहीं है या फिर उसके ऊपर कोई कॉल वगैरह नहीं जा रही है, ठीक है, नेटवर्क में नहीं है या फिर कोई अदर कारण के चलते तो वो कॉल नहीं हो पाती और कुछ टाइम के बाद जैसे वो नंबर एक्टिव हो जाता है तो वहाँ पर हमें एक मैसेज आता है कि ये जो व्यक्ति है वो अब कॉल आपकी रिसीव करने के लिए अवेलेबल है, ठीक है। तो अब ये मैसेज तो आ जाता है, बेसिकली हम इसे ऑन कैसे कर सकते हैं अगर आपको नहीं आ रहा है तो। तो ये अलग-अलग सिचुएशन में आता है। सबसे मेन और सबसे इम्पोर्टेंट है कि अगर आपके पास मान लीजिए जियो का सिम है और आप जिसे कॉल कर रहे हैं उसका भी जियो का है, तो उन सिचुएशन में आपको ये ऑटोमेटिकली बाय डिफ़ॉल्ट मैसेज आ जाएगा, ठीक है। तो मतलब दोनों सिम अगर एक जैसे है जिसके ऊपर आप कॉल कर रहे हैं तो इसमें आ जाता है। और 99% जियो के सिम के अंदर ये फैसिलिटी उपलब्ध है, यहाँ पर हमें कोई भी इस सर्विस को एक्टिव ऑन नहीं करना पड़ता है, ठीक है। ये ऑटोमेटिकली जियो के ऊपर हो जाता है। बाकी अगर आपके पास एयरटेल या फिर आइडिया या फिर दूसरा कोई सिम है, ठीक है, वी आई का, तो आप कस्टमर केयर से कांटेक्ट करके आपका जो मिस कॉल अलर्ट है इस टाइप का वो स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पर इसका मतलब यही होता है कि अब जो नंबर आपको यहाँ पे शो होगा जिसको आपने अभी कॉल किया था पिछले कुछ टाइम बाद, तो वो अभी अवेलेबल है, यानी उसका नंबर एक्टिव हो चुका है, आप अब उसे कॉल कर सकते हैं, आपकी कॉल उसके पास जो है पहुंच जाएगी। उम्मीद है आप लोग समझ गए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।